So hey everybody, this is Paras Mishra और आज के इस वीडियो में मैं आपको करवाने वाला हूँ पॉलिटिकल साइंस का सिलेबस का डिटेल एनालिसिस। तो इसका एनालिसिस करने से पहले कुछ बातें बता देता हूँ। जो आपका एग्ज़ाम होता है वो होता है अस्सी नंबर का, और जो आपका बीस नंबर होता है वो इंटरनल असेसमेंट का होता है, और टाइम जो मिलता है वो आपको तीन घंटे का। तो ये सब कुछ वैसा नहीं है, आपको पता होगा। पॉलिटिकल साइंस की बात करने वाला हूँ मैं, और BA second year third semester का पेपर है ये, ठीक है। अब जो इस साल आपका पॉलिटिकल साइंस में है ना, वो थ्योरीज है। क्या है वो? थ्योरीज। अलग अलग थिंकर्स की थ्योरीज है। ओरिजिन ऑफ स्टेट हो गया, और बहुत सारे ऐसे हो गए जैसे कार्ल मार्क्स का हो गया, या फिर लेनिन का हो गया, या फिर बहुत सारे ऐसे थ्योरीज है, बहुत सारे थिंकर्स हैं, इनके थ्योरीज है। तो कैसे करना है सिलेबस बता देता हूँ मैं आपको। देखो, सबसे पहले ना आपके चार यूनिट है टोटल, ठीक है। Unit one, unit two, unit three and unit and unit four, ठीक है। अब यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस बहुत इजी है, अगर आप नहीं भी पढ़ के आते हो, थोड़ा सा अगर बुद्धि लगा देते हो ना तो पास हो जाओगे आराम से। क्या है, हर चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा। जी हाँ, मैंने बिल्कुल ठीक कहा, हर चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। सॉरी, हर यूनिट से एक क्वेश्चन आएगा, एक या दो क्वेश्चन आएगा। जैसे कि देखना कितने यूनिट है आपके टोटल, चार यूनिट। एक क्वेश्चन आता है आपका सोलह नंबर का, सोलह इंटू चार चौंसठ, सिक्सटी फोर मार्क्स यहीं पे हो गए, ठीक है। प्लस सिक्सटीन मार्क्स हो जाते हैं एट्टी, कितने हो जाते हैं एट्टी, सिक्सटी फोर और प्लस सिक्सटीन एट्टी हो जाते हैं। अब करना क्या है, आपने थोड़ा सा दिमाग लगाना है, और जो बाकी के सिक्सटीन नंबर के हैं वो तो आपका दो दो नंबर के आठ क्वेश्चन आते हैं। क्या आते हैं? दो दो नंबर के आठ क्वेश्चन आते हैं, अगर आपको पता होगा तो। दो इंटू आठ तो सोलह हो जाते हैं, और बाकी के चौंसठ नंबर के आते हैं सोलह नंबर के ए क्वेश्चन चार। तो ये है आपका कुछ इस तरह से पेपर जो है वो आता है। अब पहला जो चैप्टर है यूनिट वन में, उसमें दो चैप्टर आते हैं हमारे, दोनों बहुत ईजी है। इनमें से आपके दो क्वेश्चन आएंगे definitely. Political science definition, meaning, nature and scope. Same question उठ कर आता है, define political science, nature and scope. मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रखे हैं, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। और इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन आता है वो relation of political science with other sciences. तो इसमें आपका पूछेगा relation of political science with another sciences, यानी कि relation of political science with History, relation of political science with economics, relation of political science with ethics, relation of political science with sociology. तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें से बनेंगे, दो क्वेश्चन आएंगे। और अगर आपको पता होगा तो अब जो स्कीम चल रहा है कोविड की वजह से, आपको कैसे भी करके बस आपको 80 मार्क्स का पेपर करना है। चाहे आप एक ही यूनिट के जो ऑप्शन होता है ना आपका कि एक में से दो क्वेश्चन, दो में से कोई एक करना होता है, यूनिट वन में दो क्वेश्चन दिए होता है, एक करना होता है, आप दोनों कर सकते हैं। आपको कैसे भी करके टोटल 80 मार्क्स के क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होगा, I hope, मैं, अ, सोचता हूँ कि आपको पता होगा, ये स्कूल में आपको बता दिया होगा या कॉलेज में आपके रूम में, अ, क्लास में बता दिया होगा। नेक्स्ट जो आता है हमारा वो स्टेट डेफिनेशन एलिमेंट, ये भी बहुत इजी चैप्टर है, जो इसमें थोड़ा टफ तो नहीं बोलेंगे लेकिन थोड़ा सा क्रिटिकल आप लोगों के लिए होगा अगर आपने पढ़ा नहीं होगा तो। ये यूनिट 3 है, ठीक है। तो इसको आप स्किप भी कर सकते हो इस ईयर के लिए, मतलब इस सेमेस्टर में आप इसको स्किप कर सकते हो कोविड के टाइम में। अगर आप कोविड के बाद देख रहे हो ये वीडियो तो आप ये गलती मत करना, मैं केवल ये 2022 में होने वाले थर्ड सेमेस्टर की बात कर रहा हूँ। तो क्योंकि उनको, उन बच्चों को क्या ऑप्शन दिया है कि बस 80 नंबर का पेपर करना है, चाहे आप एक ही में से दोनों कर लीजिए, यानी कि एक ही यूनिट में से दोनों क्वेश्चन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस पर कौन कौन सा question, nature of state, liberal Marxism, function of state और welfare state, concept and function. इसके बाद जो हमारा अगला आता है वो है unit 4, sovereignty, definition, attributes and type, theory of sovereignty, monastic and pluralistic. Most important guys, most important, monastic and pluralistic. एक क्वेश्चन डेफिनेटली एवरी ईयर पूछता है, एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछता है, डेफिनेटली पूछता है एवरी ईयर। तो ये दोनों जो है ना थ्योरी ऑफ सोवरेनिटी, मोनेस्टिक और प्लूरलिस्टिक, पक्का करके जाना, पक्का से ही आएगा ही आएगा, लिखवा के ले लो मेरे से। चलिए तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है, ये वीडियो खत्म होता है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। मिलेंगे फिर नई क्लास में, जब तक के लिए जय।